हाँ तो भाई जैसे टाइटल आपने पढ़ा, थंबनेल देगा, वैसा ही होने वाला है। हम अपने पीसी या फिर Laptop से बड़े आराम से भाई लाइव स्ट्रीमिंग कर सकते हैं। किसी भी प्लेटफॉर्म हो गया, चाहे आप यूट्यूब ले लो, फेसबुक ले लो, ट्विच वगैरह कहीं पर भी करना चाहो, लाइव स्ट्रीमिंग बहुत ही आसानी से कर सकते हो। इसके लिए भाई अगर आपका कोई हाई एंड PC Laptop नहीं है, आपका कोई पीसी सेटअप वगैरह नहीं है, स्ट्रीम के लिए अच्छा कोई वेबकैम नहीं है, तो कुछ भी नहीं चाहिए। अगर आपके पास इस तरह का भाई एक एक्स्ट्रा डिवाइस है, आपका कोई मोबाइल वगैरह आपका घर का किसी का भी, तो उसे भी आप चाहो तो एज ए वेबकैम यूज कर सकते हो। और साथ ही साथ बहुत सारे लोगों का ये भी डाउट रहता है कि यूट्यूब पर अगर हम लाइव स्ट्रीमिंग करेंगे तो वहां पर हमें 4000 आवर का वॉच टाइम चाहिए होगा, वन के सब्सक्राइबर चाहिए होगा। वैसा कुछ नहीं है भाई, इसमें मैं अपना एक ऐसा चैनल ऐड करूंगा जिसमें जीरो सब्सक्राइबर है और एक भी वीडियोस भी अपलोडेड नहीं है, तो उसे ऐड करके मैं आपको लाइव स्ट्रीम करके दिखाऊंगा। बाकी सॉफ्टवेयर को डाउनलोड करना पड़ेगा, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स पर है, डाउनलोड करके रख लो। कभी भी अगर आप सोचोगे लाइव स्ट्रीमिंग करने का तो ये आपका मदद करेगा।
और हाँ भाई, ओबीएस स्टूडियो जो है लाइव स्ट्रीमिंग करने का, उससे भी आसान है इसे यूज़ करना। तो देखो मैं आपको बताता हूँ कैसे करना है।
हाँ तो भाई सबसे पहले आपको Prism live studio को मेरे दिए गए लिंक से डाउनलोड प्लस इंस्टॉल करना है। ये बहुत ही आसान है डाउनलोड इंस्टॉल करना। मैंने पहले से दो सीन क्रिएट करके रखा हुआ है। अब मैं इसे आपको समझाने की कोशिश करूंगा। अगर आप एक बिगिनर हो तो भाई ये जरूर समझ के जाओ, इससे भाई आपका स्ट्रीमिंग जो है वो बहुत ही ज्यादा आसान हो जाएगा। आपको यहाँ पर दो स्क्रीन देखने को मिल रहा होगा, एक है आपका यहाँ पर एडिटेड स्क्रीन एंड एक है यहाँ पर आपका लाइव स्क्रीन। देखो भाई अगर आप एक बिगिनर हो तो सबसे पहले भाई आपको स्ट्रीमिंग करते दौरान बहुत सारी गलतियां होगा, तो यहाँ पर एडिटेड स्क्रीन पर आप उसे ठीक कर सकते हो। Then उसके बाद अगर आप इस पर क्लिक करते हो अप्लाई now पर, then उसके बाद ये शो होगा आपके लाइव स्क्रीन पर जो आपको ऑडियंस को दिखाई देगा। तो उसके लिए आपको ये दोनों स्क्रीन यूज करना चाहिए अगर आप एक बिगिनर हो तो। अगर आप लाइव स्ट्रीमिंग फर्स्ट टाइम कर रहे हो पीसी वगैरह पर, और अगर आप एक प्रो बाई यूजर हो, प्रो लाइव स्ट्रीमर हो, तो भाई इसमें आपको एक और टूल मिलता है जो है भाई यहाँ पर क्लिक करोगे तो एक ही स्क्रीन में शो होगा सब कुछ, जो अगर आप पहले से सेट कर दोगे, जो भी सेट करोगे वो अपने ऑडियंस को शो होगा। तो अगर मैं यहाँ पर क्लिक करूंगा, जैसे कि आपको दिखाऊं, जैसे ये सीन टू है, सबसे पहले ये है एडिटेड स्क्रीन। अगर कुछ भी टेक्स्ट वगैरह में गलती है तो उसे आप यहाँ पर क्लिक करके आप टेक्स्ट वगैरह ठीक कर सकते हो। ठीक करने के बाद उसके बाद अगर आप इस पर क्लिक करते हो तो आपके ऑडियंस को ये शो होगा लाइव स्क्रीन पर। अब उसके ऊपर आपको बहुत सारी चीजें देखने को मिल रहा होगा। गो लाइव, यहाँ से आपको लाइव करना है। इस साइड में आपको बहुत सारे टूल्स देखने को मिल रहे होंगे जो आपको वीडियो में मैं आगे बताऊंगा। तो उसके बाद मैं आपको एक और इम्पोर्टेंट चीज़ बता देता हूँ। स्ट्रीमिंग करने से पहले भाई स्ट्रीमिंग का जो सेटिंग है वो ठीक करना बहुत ज़रूरी है। आप अपने ऑडियंस को क्या शो कर रहे हो, कौन से रिसोल्यूशन पर, वो सारा चीज़ें ठीक रहना चाहिए। तो उसके लिए आप यहाँ पर नीचे जाओगे, सेटिंग पर क्लिक करोगे। क्लिक करने के बाद यहाँ पर भाई आउटपुट शो होगा, आपको सिंपली जनरल पर जाना है। यहाँ से वाटरमार्क अनेबल रहेगा इस सॉफ्टवेयर का जो आपके लाइव स्ट्रीमिंग पर शो करेगा, तो बस आपको इसे ऑफ कर देना है।
देन उसके बाद आपको नी ऊपर जाना है आउटपुट पर। आउटपुट पर जाके यहाँ से आपको इसका जो रिसोल्यूशन है, जो आप अपने ऑडियंस को शो करना चाहते हो, अगर आपका भाई डिवाइस अच्छा है, अगर आपका Laptop पीसी अच्छा है, इंटरनेट स्पीड फास्ट है, तो यहाँ से ten eighty P, nineteen twenty into ten eighty P choose कर सकते हो। डाउन स्केल फिल्टर में अगर आप चाहो तो यहाँ से बाई क्यूबिक भी चूज कर सकते हो, या फिर अगर आप लैंग्जोस भी चूज करना चाहो तो कर सकते हो। मैं रिकमेंड करूंगा लैंग्जोस चूज करना। ये एफ पी एस यहाँ से आपको थर्टी एफ पी एस दिया रहेगा, आपको सिक्सटी एफ पी एस कर देना है। नेक्स्ट आपको आउटपुट मोड मिलता है, ये सिंपल पर सेट है। अगर आप एडवांस पर करते हो तो हर एक चीज़ को खुद ब खुद यहाँ पर कस्टमाइज कर सकते हो, ऑडियो बीट रेट वगैरह सब कुछ जो आप अपने ऑडियंस को शो करोगे। नेक्स्ट बारी आता है वीडियो बीट रेट का, जो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। बीट रेट भाई आपकी वीडियो का क्वालिटी इंप्रूव कर देता है। तो यहाँ पर आपका जो बीट रेट है वो 8000 से लेकर 10000 के आसपास रहना चाहिए। तो ये भाई आपके इंटरनेट स्पीड अगर आपका अच्छा है तो यहाँ पर आपको मैं रिकमेंड करूँगा 8000 ही दे देना, क्योंकि मैंने ज़्यादातर देखा 8000 रख के स्ट्रीम करते हैं स्ट्रीमर, तो 8000 आपको रिकमेंड मैं करूँगा। नेक्स्ट यहाँ से जो एनकोडर है, अगर आपका भाई डेडिकेटेड ग्राफिक्स कार्ड है, यहाँ पर आपको एनवीडिया वगैरह ग्राफिक्स कार्ड है तो उसे आप सिलेक्ट कर सकते हो, या फिर अगर आप चाहो तो सॉफ्टवेयर पे भी रख के स्ट्रीम कर सकते हो। यहाँ पर और भी different kinds of other settings कर सकते हो, बहुत सारे सेटिंग मिलते हैं जो जिससे आपका स्ट्रीम और भी प्रोफेशनल देखने को लगेगा। और उसके साथ ही साथ सोर्सेज वगैरह भी आप सिलेक्ट कर सकते हो। मैं और लंबा नहीं करना चाहता, यहाँ से मैं इसे ओके कर देता हूँ। तो भाई सेटिंग तो हो गया हमारा, आप स्ट्रीम करना कैसे वो भी बता देता हूँ, वीडियो देखते रहो। सबसे पहले आपको सीन क्रिएट करना है, जो भी चीज़ें आप करोगे सबसे पहले उसका आपको सीन क्रिएट करना है। करना कैसे, इस पर क्लिक करो, सीन ओके पर क्लिक करो, जो भी नाम देना चाहो। ऑलरेडी एक सीन क्रिएटेड है तो इसका नाम मैं दे देता हूँ भाई इंट्रो। इंट्रो मैंने दे दिया। अब इस सीन के ऊपर मुझे सोर्सेस ऐड करना है तो उसके लिए इस पर क्लिक करूंगा प्लस पर। अब यहाँ से बहुत सारे चीजें, सारा चीजें ऐड कर सकते हो। आपको वेबकैम चाहिए, माइक वगैरह जो भी चाहो सब कुछ ऐड कर सकते हो। बट मैं चाहता हूँ सबसे पहले कोई स्ट्रीम स्टार्टिंग सून का एक इंट्रो ऐड करूँ। तो मैं यहाँ से भाई अगर आप चाहो तो वीडियो डायरेक्टली आपका कोई ऑलरेडी क्रिएटेड प्रीमेड कोई अगर आपका स्ट्रीम स्टार्टिंग सून का इंट्रो है तो वीडियो पर क्लिक करके ऐड कर सकते हो। बट अगर आप चाहो तो इसके अंदर Prism live studio के अंदर भी आपको मिलते हैं बैकग्राउंड टेम्पलेट। ओके पर क्लिक करो, देन ओके पर क्लिक करो। फ्री पर जाओगे तो आपको बहुत सारे फोटोज मिलेंगे। अगर आपको प्रिज्म पर जाओगे तो बहुत सारे यहाँ पर एनिमेटेड आपको वीडियोस मिलेंगे देखने में। तो अगर आप ये वीडियोस भी यूज करना चाहो तो यूज कर सकते हो। देन इसके ऊपर आपको प्लस पर क्लिक करना है, टेक्स्ट टेम्पलेट पर जाना है। आप यहाँ पर ओके पर क्लिक करोगे तो भाई यहाँ से अगर आप चाहो तो स्ट्रीम स्टार्टिंग सून भी ऐड कर सकते हो, सोशल भी ऐड करना चाहो तो भाई ये भी ऐड कर सकते हो, कैप्शन वगैरह एलिमेंट्स ऐड करना चाहो तो सारा चीजें ऐड कर सकते हो। बट मैं चाहता हूँ कोई स्ट्रीम स्टार्टिंग सून का ऐड करूँ तो यहाँ पर मैं टाइटल ऐड कर देता हूँ और इसके ऊपर मैं लिख देता हूँ स्ट्रीम स्टार्टिंग सून। तो ये मैंने लिख दिया स्ट्रीम स्टार्टिंग सून। डिटेल पर जाऊंगा और यहाँ से इसका जो फॉन्ट साइज है वो मैं थोड़ा बड़ा करूँगा। देन उसके बाद ओके पर क्लिक करूँगा। यहाँ पर ऐड हो चुका है, आप देख सकते हो स्ट्रीम स्टार्टिंग सून। अब उसके बाद मुझे दूसरा सीन क्रिएट करना है जो है हमारा सीन टू। अगर आप चाहो तो इसे मैं लिख देता हूँ लाइव स्ट्रीम। तो इसमें लाइव स्ट्रीमिंग करना है इस सीन पर, जो भी सीन को आप क्लिक करोगे वही सीन आपके ऑडियंस को शो करेगा। तो जैसे कि मैं लाइव स्ट्रीमिंग कभी करना चाहता हूँ तो लाइव स्ट्रीमिंग के ऊपर मैंने क्लिक किया हुआ है। अब उसके बाद मैं यहाँ पर सोर्सेस पर जाऊंगा और यहाँ से अगर आप चाहो तो वेबकैम भी ऐड कर सकते हो। जैसे कि मैं अभी यहाँ पर वेबकैम ऐड कर रहा हूँ, तो मेरा यहाँ पर भाई देख सकते हो वेबकैम कुछ खास वेबकैम नहीं है, तो मैं यहाँ पर फिलहाल इसे ऐड करके नीचे ऐड करके रख देता हूँ। अब यहाँ पर इसके ऊपर और भी चीजें ऐड कर सकते हो। अगर आप चाहो तो अपना मॉनिटर स्क्रीन जो है वो भी कैप्चर कर सकते हो। मैं इस पर क्लिक करके आपको दिखा देता हूँ। मैं फुल मॉनिटर स्क्रीन कैप्चर करना चाहता हूँ, तो मैंने यहाँ पर मॉनिटर स्क्रीन ओके किया, तो यहाँ पर हमारा जो भी काम करूँगा स्क्रीन के ऊपर वो शो करेगा। और उसके ऊपर अगर आप चाहो तो भाई अपना जो भी फेस कैम है ड्रैग करके नीचे ले आओ, फेस कैम नीचे शो करेगा। तो अभी हमारा स्क्रीन आप देख सकते हो फुल शो कर रहा है लाइव स्क्रीन पर। जो भी इसी कारण मैंने यहाँ पर ये वाला सिलेक्ट किया था, जो भी चीज़ आप पहले यहाँ पर एडिट पर क्लिक करोगे वो एडिटिंग ठीक होने के बाद आप इस पर क्लिक करोगे तो अपने ऑडियंस को शो करेगा। तो ये प्रोफेशनल लोगों के लिए ये सिंगल स्क्रीन अगर मैं आपको कहूँ तो, अगर आप गेम खेलना चाहते हो तो गेम वगैरह भी खेल सकते हो। प्लस पर क्लिक करना है आपको, विंडोज कैप्चर पर जाना है, यहाँ से आपको क्लिक करके अपना विंडोज का जो भी गेम वगैरह खेलना चाहते हो वो भी आप कर सकते हो। अब फिलहाल मैं आपको कुछ और चीजें इंटरेस्टिंग ऐड करके दिखाता हूँ जो आपने देखा ही होगा अक्सर प्रोफेशनल स्ट्रीमर स्ट्रीम करते दौरान अपने स्क्रीन पर। प्लस पर क्लिक करता हूँ, मैं यहाँ पर चलता हूँ प्रिज्म चैट पर। ऑब्वियसली आपने भाई स्ट्रीमर लोगों को देखा होगा भाई स्ट्रीम करते दौरान चैट अपने स्क्रीन पर चलते रहते हैं। तो यहाँ पर मैं क्लिक करता हूँ और यहाँ पर स्ट्रीम के साइड पर मैं चैट ऐड कर देता हूँ। साथ ही साथ और भी सीन क्रिएट करना चाहते हो तो भाई यहाँ पर क्लिक करो, सीन यहाँ पर इस सीन का नाम मैं दे देता हूँ, डेमो दे देता हूँ, ठीक है। ओके पर क्लिक करता हूँ और नेक्स्ट यहाँ पर एक और सीन क्रिएट हो चुका है। तो जो भी सीन को आप क्लिक करोगे वो आपके स्क्रीन के ऊपर शो होगा। तो अभी मैं आपको एक और बहुत ही मजेदार चीज दिखाता हूँ। प्लस पर क्लिक करता हूँ, प्लस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर मैं चलता हूँ प्रिज्म कैमरा पर, ओके पर क्लिक करता हूँ। यहाँ से मैं ओके पर क्लिक करूंगा और यहाँ पर हमारा प्रिज्म कैमरा जो है, तो अभी आप देख सकते हो हमारा ऊपर प्रिज्म कैमरा चल रहा है। अगर आप चाहते हो कि भाई स्ट्रीमिंग के दौरान आपका जो बैकग्राउंड है वो रिमूव हो जाए without any green screen, green screen रहेगा तो और भी ज़्यादा अच्छा है, अगर नहीं है फिर भी आप इस पर क्लिक करो, वर्चुअल बैकग्राउंड पर क्लिक करोगे तो रिमूव बीजी पर क्लिक करो, आपका जो भी बैकग्राउंड है वो बहुत ही ईजिली रिमूव हो जाएगा। आप देख सकते हो। चाहो तो भाई बैकग्राउंड पर आपको इस तरह से वीडियोस वगैरह भी ऐड कर सकते हो बहुत ही आसानी से। तो यहाँ पर नीचे देख सकते हो मैं जो भी बात कर रहा हूँ पीछे हमारा बैकग्राउंड है और साथ ही साथ हमारा बैकग्राउंड भी रिमूव हो चुका है। मेरा जो इनबिल्ट कैमरा है वो इतना सही नहीं है, फिर भी भाई काफी हद तक सही से काम कर रहा है, आप देख सकते हो। अब मैं आपको एक चीज़ और दिखा देता हूँ, जैसे कि मान लो मैं यहाँ पर इस लेयर पर मैं चाहता हूँ कि सिर्फ और सिर्फ अपना फेस कैम करूँ, तो मैं यहाँ पर सोर्स पर जाता हूँ और मेरे पास कोई इनबिल्ट कैमरा भी नहीं है, तो मैं चाहता हूँ अपने मोबाइल फ़ोन को भाई as a camera web cam use करना चाहता हूँ। तो प्रिज्म मोबाइल पर क्लिक करूंगा, क्लिक करने के बाद ओके पर क्लिक करूंगा, यहाँ से ओके पर क्लिक करूंगा, आपको एक क्यूआर कोड देखने को मिलेगा। बट कुछ ही दिन के बाद आपको एक यूएसबी वाला कनेक्शन भी देखने को मिल जाएगा कमिंग सून, बहुत जल्दी। तो ये वाला कनेक्शन मुझे लगता है और भी फास्ट रहेगा, क्योंकि वाईफाई का जो कनेक्शन रहेगा, यहाँ पर आपको मोबाइल फ़ोन पर यही वाला एप्लीकेशन डाउनलोड करना है। आपको यहाँ पर स्कैन करना होगा बस, और यहाँ पर आपका mobile phone as a webcam use कर पाओगे बहुत ही आसानी से। कनेक्ट विथ यूएसबी आने वाला है, ये फीचर के आने के बाद आपका जो भी Livestreaming है वो आप अपने जब भी मोबाइल फ़ोन से वेबकैम करोगे तब भी भाई यहाँ पर यूएसबी यूज़ करने से भाई मुझे जहाँ तक लगता है डिले बहुत कम होगा वाईफाई से। और फेस कैम के दौरान हमारे बहुत टाइम ऐसा होता है कि भाई फेस कैम के दौरान हमारा चेहरा वगैरह साफ नहीं नजर आता, तो यहाँ से अगर आप चाहो तो फिल्टर भी मिलते हैं बहुत सारे, बस आपको इसे अनेबल करना है। यहाँ से बहुत सारे फिल्टर में चेंजेस वगैरह भी कर सकते हो, ब्राइटनेस वगैरह भी दे सकते हो अपने स्किन के ऊपर। तो प्रोफेशनल जो स्ट्रीमर है वो स्ट्रीम करते दौरान आपने देखा होगा कि भाई जी I F वगैरह आप उनके स्क्रीन के ऊपर दौड़ते रहते हैं, तो उस तरह का आपको बहुत सारे जी I F भी देखने को मिलेंगे। मान लो भाई आपका कोई सब्सक्राइबर ने आपको कोई भाई सुपर चैट वगैरह दिया, तो इसी तरह का भाई आप जी I F use कर सकते हो सुपर चैट के दौरान। तो मैं आपको दिखा देता हूँ, ये अगर स्क्रीन इस तरह से भाई कुछ भी मूव करते टाइम हिलता है तो सिर्फ आपको क्या करना है, यहाँ से इसे लॉक कर देना है, तो ये हिलेगा नहीं, आप देख सकते हो। अब एक चीज और मजेदार चीज मैं आपको बताता हूँ जो मुझे सबसे ज्यादा अच्छा लगा, वो ये है कि भाई हमारे घर पर भाई स्ट्रीम करते दौरान बहुत सारे शोर शराबे होते रहते हैं बैकग्राउंड पर, तो आपको यहाँ पर एक नीचे ऑप्शन मिलता है, ये वाला option turn on noise reduction. ये वाला नॉइज रिडक्शन लिटरली बता रहा हूँ बहुत ही ज्यादा सही नॉइज रिडक्शन है। बस आपको इस पर क्लिक करना है, आपके बैकग्राउंड पर जो भी नॉइज है ये वाला सॉफ्टवेयर डिटेक्ट करेगा और उन्हें भाई इजीली रिमूव कर देगा, बस आपका आवाज रहेगा। अभी तो हमने सब कुछ सेट कर लिया, स्ट्रीम स्टार्टिंग सून हो गया, Livestreaming का जो भी सेटअप वगैरह है, सुपर चैट वगैरह ऐड करना, यहाँ से सोर्सेस से सभी कुछ आप ऐड कर पाओगे। अब आपको बताने वाला हूँ कि Livestreaming करना कैसे है यूट्यूब पर, आपको अपना चैनल ऐड कैसे करना है, गो लाइव आपको जाना कैसे, वो मैं आपको बता देता हूँ। सबसे पहले आपको माई चैनल पर जाना है, यहाँ पर आपको ऐड चैनल पर क्लिक करोगे। क्लिक करने के बाद अगर आप चाहो तो डायरेक्टली यूट्यूब पर यहाँ पर क्लिक करके साइन अप कर लेना है अपने ईमेल पासवर्ड डाल के। बट अगर आपको ये सिक्योर वे नहीं लग रहा, अगर आपको इतना ट्रस्ट नहीं है, वैसे तो ये बहुत ही ज़्यादा सिक्योर सॉफ्टवेयर है, बहुत बड़े बड़े क्रिएटर इस सॉफ्टवेयर को यूज़ करते हैं। अगर आप भाई ट्रस्ट नहीं कर पा रहे हो तो आपको यहाँ पर कस्टम आर टी एम पी मिलते हैं। यहाँ से आपको YouTube सिलेक्ट करना है, जो भी आपको प्लेटफॉर्म पर स्ट्रीम करना है, आपको एक YouTube कस्टम RTMP आपको मिलेगा, वो वाला अपने चैनल पर ये किसी के साथ शेयर मत करना। निकालना कैसे RTMP, YouTube का किसी भी दूसरे क्रिएटर का वीडियो देख लेना, आपको अपना कस्टम RTMP मिल जाएगा। तो उसे बस आपको यहाँ पर पेस्ट करना है, आपको अपना आईडी पासवर्ड देना नहीं पड़ेगा, ऑप्शनल है, आप देख सकते हो। और बस यहाँ पर आपका यूट्यूब चैनल ऐड हो जाएगा। अगर आप इस पर क्लिक करोगे तो भाई ये ऑफ भी हो जाता है। और साथ ही साथ मैं आपको एक और चीज़ भी बता देता हूँ, यहाँ पर क्लिक करके ऐड चैनल पर जाओगे तो भाई एक साथ में अगर आप फेसबुक, ट्विच एक साथ में स्ट्रीम करना चाहते हो सारे प्लेटफॉर्म पर, तो एक साथ सारे प्लेटफॉर्म को इस तरह से ऐड कर सकते हो और एक ही टाइम में सभी प्लेटफॉर्म पर भाई लाइव कर सकते हो। देन आपको बस गो लाइव पर क्लिक करना है और आपका यहाँ पर स्ट्रीम स्टार्ट हो जाएगा अपने यूट्यूब चैनल पर। तो बहुत ही आसान है, मैंने आपको डिटेल में बता दिया कैसे इसमें लाइव स्ट्रीमिंग करना है। कोई भी बिगिनर अगर आप मेरा ये वाला वीडियो स्टार्ट से लेके एंड तक देख लिए होंगे तो आपको इजीली समझ में आ जाएगा कैसे इसमें स्टार्ट करना है स्ट्रीमिंग। सॉफ्टवेयर डाउनलोड लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स पर मिल जाएगा। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में।
Hanging from the yard.